ओम श्री हनुमते नमः। Shreehanuman Astrology प्रिय मित्रों नमस्कार। देखिए मित्रों, आज जो हम आपसे चर्चा करेंगे वह एक खास खास विषय पर चर्चा होगी और ये खास विषय यह होगा कि देवों के देव देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं और यह राशि परिवर्तन लगभग एक वर्ष के पश्चात हो रहा है और इसका लगभग पांच राशियों के ऊपर तो बहुत शुभ प्रभाव घटित होगा और ये काफ़ी बड़ा परिवर्तन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का आपकी कुंडली में एक अहम रोल होता है। देवगुरु बृहस्पति आध्यात्मिक गुरु तो है ही, साथ साथ ही आपको धन संपत्ति, मान सम्मान, घर का सुख, संतान का सुख, धन वैभव, नेम फेम, संतान की प्राप्ति, विद्या एजुकेशन की प्राप्ति, समस्त प्रकार के सुख और एक आध्यात्मिक ग्रह है जो आध्यात्मिक का मतलब स्पिरिचुअलिटी। गुरु की शुभ स्थिति होने पर जातक बहुत स्पिरिचुअल होता है, बहुत आध्यात्मिक होता है, बहुत धर्म कर्म पूजा पाठ करता है, कथावाचक होना, उपदेशक होना, टीचर गुरु होना, यानी ज्ञान बांटने का जो कार्य करते हैं। और शुभ स्थिति होने पर जातक इन सब क्षेत्रों में बहुत तरक्की उन्नति करता है, बहुत सफल व्यक्ति माना जाता है और उसको इज्जत, शोहरत, मान, धन, सम्मान सब कुछ प्राप्त होता है। तो मित्रों, इस परिवर्तन को, क्योंकि गुरु बहुत लंबे अंतराल के बाद, लगभग एक वर्ष के बाद राशि परिवर्तन करते हैं और यह परिवर्तन भी अब लगभग एक वर्ष के बाद होने जा रहा है। अब तक देवगुरु बृहस्पति अपनी स्वग्रही मीन राशि में संचार कर रहे थे, लेकिन अब 22 अप्रैल प्रातः पाँच बजकर चौदह मिनट पर, यानी 22 अप्रैल 2023 प्रातः पाँच बजकर चौदह मिनट पर मित्र में मेष राशि में प्रवेश करेंगे। और जब ये मेष राशि में प्रवेश करेंगे तब इनके आश्चर्यजनक रूप से आपको आ, तो इनके जो शुभाशुभ, शुभ और अशुभ फल आपको देखने को मिलेंगे। बहुत आश्चर्यजनक परिवर्तन आपकी लाइफ में होने जा रहा है, तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है। और मित्रों, यह जो फलादेश है चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको चंद्र राशि नहीं मालूम है तो अपने परिचित नाम से देख लीजिए। और चैनल पर नए हैं तो आपसे विनती है इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन दबाएं, वीडियो वीडियो अच्छी लगे कमेंट बॉक्स में जाएं, लिखें जय श्री राम, जय श्री हनुमान।
कि मित्रों, इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Kark Rashi वाले जातकों के ऊपर देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन का क्या शुभाशुभ प्रभाव घटित होगा, इसकी आपको जानकारी देंगे। देखिए, यहाँ पर जो Kark Rashi वाले जातक हैं, इनके लिए एक, एक अच्छी स्थिति बन रही है कि आपके दशम भाव में मित्र राशि में ही गुरु का ट्रांजिट होने जा रहा है, राशि परिवर्तन होने जा रहा है। और दशम भाव आपका कर्म स्थान होता है, आपके करियर का होता है। यानी करियर से रिलेटेड आजीविका चलाने के लिए आप कोई भी कार्य करते हैं, बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, कोई भी कार्य करते हैं, उससे रिलेटेड ही आपका घर होता है। और यहाँ मित्र राशि में परिवर्तन हो रहा है और ऑलरेडी वहाँ पर राहु भी संचार कर रहे हैं। तो एक बात, एक तथ्य ध्यान देने योग्य है कि यहाँ पर राहु के साथ जब गुरु होते हैं तो गुरु चंडाल दोष भी बनता है और इस गुरु चंडाल दोष के ऊपर शनि देव की भी तीसरी दृष्टि है जो कि नीच की पड़ रही है, तो थोड़ा प्रभाव तो इसका भी मिलेगा। लेकिन यहाँ पर दसम भाव में आपको राहु भी, आपको ये गुरु चंडाल दोष आपको राहु भी शुभ फल देगा और आपको देवगुरु बृहस्पति भी शुभ फल प्रदान करेगा। करियर व्यवसाय को लेकर आप कोई भी कार्य करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, नौकरी करते हैं, नौकरी में कोई नौकरी स्विच करना है, कोई नौकरी चेंज करनी है तो आप कर सकते हैं, आपको तरक्की उन्नति के अवसर मिलेंगे। या जहाँ जहाँ आप नौकरी करते हैं वहाँ भी आपको तरक्की उन्नति के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। कोई बिजनेसमैन है, व्यवसायी है, सेल्फ एम्प्लॉई हैं, व्यापारी हैं, कोई भी कार्य करते हैं, कोई बदलाव लाना है, कोई बड़ा बदलाव लाना है, कोई चेंजेस लानी है, इंक्रीमेंट्स करने हैं, वृद्धि करनी है, विस्तार करना है, नया कार्य व्यवसाय खोलना है, आप खोल सकते हैं। जितनी मेहनत प्रयत्न करेंगे उसके अनुसार आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी और आप यहाँ लाभ गेन करेंगे। तो थोड़ा प्रयास कीजिए, प्रयत्न कीजिए, मेहनत कीजिए और आप बिल्कुल तरक्की उन्नति करेंगे और बहुत लाभ गेन करेंगे। बहुत अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है। हालांकि Kark Rashi वाले जातक अभी शनि की अष्टम ढैया से भी जूझ रहे हैं और यहाँ पर आपके शनि की तीसरी दृष्टि भी पड़ रही है। वह समय समय पर आपके करियर व्यवसाय को थोड़ा सा डिस्टर्ब तो ज़रूर करेंगे, लेकिन फिर भी देवगुरु बृहस्पति वहाँ उसको मैनेज कर लेंगे, वहाँ स्थिति आपके अनुकूल आपके बनेगी। अब देवगुरु बृहस्पति जहाँ बैठते हैं, पंचम भाव को, सप्तम भाव को, नवम भाव को पूर्ण दृष्टि से देखते हैं। पंचम दृष्टि इनकी आपके सेकंड हाउस पर पड़ी, यानी जमा धन कोष बैंक बैलेंस में वृद्धि होगी, पैसे में बढ़ोतरी होगी। कोई पैतृक संपत्ति को लेकर वाद विवाद चल रहा था दूर होगा, पैतृक संपत्ति की प्राप्ति होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। भविष्य के लिए निवेश करना चाहें आप निवेश कर सकते हैं, आगामी लाभ प्राप्त करेंगे। परिवार वालों का भरपूर लाभ सहयोग मिलेगा और परिवार वालों से कोई फाइनेंशियली लाभ भी आप गेन कर सकते हैं और आपके परिवार के बीच में किसी नए व्यक्ति का आगमन भी हो सकता है। बहुत अच्छी स्थिति है, शुभ स्थिति है फाइनेंस के हिसाब से। भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी का लाभ गेन करेंगे। कोई योजना बना रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, अब तक सफलता नहीं मिल रही थी, रुकावटें व्यवधान आ रहे थे, सब दूर होंगे। अब प्रयास कीजिए, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी और भूमि, मकान, वाहन, प्रॉपर्टी के योग आपके लेने के यहाँ पर बन रहे हैं। थोड़ा प्रयास करने की जरूरत है, आप प्रयत्न कीजिए, सफलता आपको जरूर मिलेगी। घर में सुख संसाधनों में वृद्धि होगी, आपके माता जी का भरपूर आशीर्वाद सहयोग प्राप्त होगा। घर में सुख शांति का माहौल व्यतीत होगा, संतान का सुख प्राप्त होगा।
आपके घर में कोई मांगलिक कार्य भी हो सकता है, यहाँ भी अच्छी स्थिति है। कोई नए व्यक्ति का आगमन भी आपके घर में हो सकता है, शुभ स्थिति है। उसके बाद इनकी नौवीं दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर पड़ी है, शत्रुओं का दमन होगा, शत्रुओं के, के बीच में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, आपकी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी। कोई शत्रु परेशान कर रहा था, नई नौकरी लगने के योग बनेंगे, तरक्की उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। कर्जे की बीमारी की स्थिति से जूझ रहे हैं, वहाँ से भी राहत मिलेगी, थोड़ा आपको रिलैक्स मिलेगा। लेकिन समय समय पर थोड़ी सी निगेटिविटी, नकारात्मक सोच उत्पन्न हो सकती है, लेकिन नकारात्मक सोच अपने अंदर कोई उत्पन्न मत होने दें, सकारात्मक सोच बनाए रखें, पॉजिटिव थॉट्स बनाए रखें। छोटी मोटी यात्राएं ट्रैवलिंग करते हैं, थोड़ी सावधानी बरतें। आपके मित्र वर्ग, सहकर्मी, पड़ोसी, वेल विशर, मिलने जुलने वाले लोग, छोटे भाई बहन, उनसे अपने संबंध खराब मत होने दें, संबंधों को ठीक रखें, नहीं तो थोड़ा उनकी तरफ से कोई कष्ट परेशानी थोड़ी यहाँ पर क्रिएट हो सकती है। थोड़ा ध्यान दीजिए, यहाँ, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। और थोड़ा सा समय समय पर थोड़ा लाभ में थोड़ी सी रुकावट देखने को मिल सकती है, लेकिन टेम्प्रेरी, तो वो टेम्प्रेरी तौर पर रहेगी, तो अंततः आपको आप सफलता भी मिलेगी और आपको बड़े धन की प्राप्ति भी होगी। और साथ में यहाँ पर जो स्थिति आपकी बन रही है, थोड़ा संतान पक्ष को लेकर थोड़ी सी चिंता, टेंशन, संतुष्टि के भाव में कमी, ये थोड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। उनका विवाह शादी के संबंध खराब होने या कोई उनकी विद्या, एजुकेशन या हेल्थ में डिस्टर्बेंसेस या उनसे कोई मतभेद डिफरेंसेस, ओवरऑल संतान को लेकर थोड़े संतुष्टि के भाव में थोड़ी कमी आ सकती है। विद्यार्थी वर्ग के लिए भी थोड़ी एकाग्रता के भाव में कमी, लेकिन आप प्रयास करते रहिए, अपनी मेहनत पढ़ाई करते रहिए। कोई मास्टर्स करना है, डिग्री करनी है, कोई कोर्स करना है, आप प्रयास कीजिए, अंततः आपको सफलता भी ज़रूर मिलेगी। देखिए मित्रों, यह जो फलादेश है चंद्र राशि पर आधारित है, इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, अपनी अहमियत है। हर वीडियो में मैं आपको बताता हूँ, यह बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है आपकी जानकारी के लिए, महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि हम जो फलादेश करते हैं ये चंद्र राशि के ऊपर करते हैं, इसकी अपनी अहमियत है, अपनी इंपॉर्टेंस है। लेकिन हमारे पास आपकी जन्म कुंडली तो होती नहीं, तो जो आपकी जन्म कुंडली, लगन कुंडली होती है, वह आपका प्रारब्ध है, पिछले जन्म के कर्म है, इस जन्म का मिरर है, आधार है, दर्पण है। यानी सर्वाधिक महत्व आपकी जन्म कुंडली, लगन कुंडली का भी होता है, मेन महत्व उसका होता है। और इसका भी महत्व होता है जो चंद्र राशि के ऊपर हम फलादेश कर रहे हैं। लेकिन जब दोनों चीज़ें टैली होती हैं तभी सारी चीज़ें स्पष्ट होती हैं। दोनों चीज़ों का जब एनालिसिस होता है तो शत प्रतिशत परिणाम देखने को मिलते हैं, उससे आप लाभान्वित होते हैं, आपका मार्गदर्शन होता है और छोटे छोटे उपाय करने से आप ग्रहों के दुष्प्रभाव से बचते हैं। अगर Kark Rashi वाले जातक देखिएगा, शनि के अष्टम ढैया से तो जूझ रहे हैं, फिर भी अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर, लगन कुंडली के अंदर गुरु या किसी अन्य ग्रह की दशा अंतर्दशा आपके अनुकूल आपके पक्ष में चल रही है तो निश्चित मानिए फिर ये शनि की अढ़ैया आपको ज़्यादा नुकसान नहीं देगी और यह परिवर्तन आपके लिए बहुत लाभदायक, तरक्कीदायक, उन्नतिदायक सिद्ध होगा। यह बात आप मान के चलिए। और अगर आपकी जन्म कुंडली के अंदर किसी ग्रह की दशा अंतर्दशा या गुरु की आपके अनुकूल नहीं है, आपके प्रतिकूल चल रही है, पक्ष में नहीं है, फेवर में नहीं है, तब संभवतः थोड़ी कठिनाइयाँ, परेशानियाँ आपके सामने आ सकती हैं और आपको थोड़े ग्रहों के दुष्प्रभाव यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो मित्रों, मेरी आपको सलाह एक बार कुंडली का विश्लेषण जरूर कराएँ। और उपाय के तौर पर यहाँ पर Kark Rashi वालों के लिए देखिएगा, शनि का उपाय तो आपको ज़रूरी बनता ही है, आप कीजिए। लेकिन यहाँ गुरु का कोई खास उपाय आपको करने की ज़रूरत नहीं है। बस गुरुवार के दिन शुद्ध सात्विक रहें, अपनी शेव नहीं करें, दाढ़ी नहीं बनाएं, ऑयल नहीं लगाएं, कपड़े वॉश नहीं करें, नॉनवेज नहीं खाएं, शुद्ध सात्विक रहें और शनि देव के उपाय करें और प्रतिदिन गंग गणपति में श्रद्धापूर्वक हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। मंगल शनिवार और गुरुवार को शुद्ध सात्विक आप भोजन कीजिए, शुद्ध सात्विकता से रहिए तो निश्चित रूप से आपको यहाँ पर शुभ फलों की प्राप्ति होगी। थोड़े बहुत दुष्प्रभाव हैं उनसे आपको सुरक्षा प्रदान होगी और तरक्की उन्नति के मार्ग आपके प्रशस्त होंगे। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय श्री राम, जय श्री हनुमान।